द्रागन बाल सूपर और ड्रागन बाल अल्ट्रा और 99.999% चांसेज हैं कि हमें ड्रागन बाल सूपर एनिमे के नेक्स्ट सीजन की आने की कोई डेट पता लगी कि क्यों की बहुत से लोगों का सवाल है कि ये तो किसी और चीज से बारे में भी हो सकता है लेकिन नहीं क्योंकि game के लिए अलग panel है और जितनी भी चीज़े related है Dragon Ball के उन सब के अलग panel है और ये 21 दिसमबर और 22 दिसमबर सिर्फ दो panel है जिसमें सिर्फ और सिर्फ anime मतलब के Dragon Ball Super Anime के बारे में बात की जाएगी और अगर एक anime panel में कुछ ऐसी news दी जाती है कि जो season से related ना हो लेकिन दूसरे panel में क्या news देंगे वो लोग जो की excited है और आप लोग जानकर चौक जाएंगे Hello fandom मैं हूँ आपका दोस्क वे जीडा और अगर आप भी जानना चाते हैं तो बने रहिएगा वीडियो के end तक और मेरे चैनल पर भी जिससे की आपको मिलते रहे ऐसी awesome वीडियो तो अपने कैलेंडर्स पे मार्क कर लो 21 दिसंबर और 22 दिसंबर को Twitter, Facebook, YouTube जितने भी तुमारे YouTubers हैं जिन लोगों को तुमने subscribe किया हुआ है उनके सारे notification ओपन कर दो क्यों की अगर तुम हो सचे बख Dragon Ball के तो तुमें ये news पता लगनी ही चाहिए अब जैसे की image में देख सकते हो सब चीज साफ clear लिखी है इसमें कुछ ज़्यादा explain करने वाली चीज तो नहीं है लेकिन दो panel ही क्यों अगर anime से related कोई चीज बतानी होती तो वो हमें normally एक panel में भी बताई जा सकती थे क्योंकि ये panels बहुत बड़े होते हैं नका time duration बहुत जादा है लेकिन फिर भी बड़े-बड़े panels वो भी दो दिन अब उन दो दिनों में ये super की हमें कहानी तो नहीं बताई जाएगी वो हम सबको पता है और staff में बहुत सारी ऐसी चीज़े हो रही है जैसे कि इनके voice actors इधर उधर घूम रहे हैं हम लोगों को एक hint मिलना शुरू हो गया है और ऐसा वैसा hint नहीं एक पक्का सुबूत जिससे की हम लोग इस चीज़ पर 99.99999% विश्वास कर सकते हैं की super anime से related हमें कुछ ना कुछ उसके मतलब news जरूर मिलेगी कि वो कब आएगा अब इसमें ये नहीं है कि वो 2020 में ही आए वो हो सकता है 2021 में आए खेर 22 तो कुछ जादा ही late हो जाएगा लोग बाग dragon ball super anime की थोड़ी से उमीद ही छोड़ देंगे लेकिन ऐसा नहीं है और दूसरी बात कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मांगा के बारे में बात हो सकती है क् ठीक उसे के साथ वो सिर्फ और सिर्फ उसका जो टाइटल है वो है dragon ball super anime के लिए तो guys 21 दिसमबर और 22 दिसमबर अगर आप थोड़े बिजी हो तो अपना schedule निकाल के थोड़े से social medias पे बने रहना और अगर आप लोग ये news मेरे से जाना चाहेंगे तो मुझे facebook, twitter पर follow कर सकत है no issues मैं बिल्कुल टाइम पे हर चीशेर करने की पूर से पूरी कोशिश करूँगा और आप लोगों को सारे links provide कर दिये जाएंगे और क्या news है और क्या नहीं वो भी दे दी जाएगी तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो वी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए का मेहा मेहा